बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः में गणित विषय में अपनी संख्याओं की जानकारी परिचय। कक्षा सात में हमारा पर्यावरण विषय में प्राकृतिक और मानवीय पर्यावरण।
प्यारे बच्चों, मैं आपको पढ़ाऊँगी कक्षा छः की गणित। कक्षा छः के गणित में कुल चौदह पाठ हैं और इन चौदह पाठों को हम क्रम से एक एक करके पढ़ते चले जाएँगे, जिसमें पहला पाठ है अपनी संख्याओं की जानकारी। इस पाठ में हम संख्याओं की आवश्यकता, उसके महत्व, उनकी तुलना, उनका आरोही क्रम, अवरोही क्रम, छोटे से बड़ा लिखना और साथ ही साथ संख्याओं के प्रसारित रूप, संख्याओं की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति मापन, संख्याओं की भारतीय पद्धति में मापन आदि के बारे में चर्चा करेंगे। तो संख्याओं की आवश्यकता क्यों हुई, सबसे पहले हम इस बारे में बात करते हैं। प्यारे बच्चों, वर्तमान में वस्तुओं की गणना करना कितना सरल है, लेकिन पूर्व में जब मानव गुफाओं में रहता था और अपनी संग्रहित की गई वस्तुओं की गणना करने के लिए विभिन्न प्रकार के संकेतों, चिन्हों, प्रतीकों को काम में लेता था, तो जैसे जैसे वस्तुओं की मात्रा में बढ़ोतरी होती चलेगी तो वैसे वैसे उसके लिए गणना करना कठिन होता चला गया। पूर्व में तो आसान था क्योंकि संग्रहित करने वाली वस्तुएँ थोड़ी सी थी, लेकिन जैसे जैसे मात्रा बढ़ती चली गई तो गणना करने में कठिनाई हुई ना। अब देखें जैसे इस गुफा में कितने सारे अंगूर के गुच्छे हैं, मुंह में पानी आ गया ना, स्वाभाविक है। जब इतने सारे गुच्छों के लिए उसने उन्हीं प्रतीकों को काम में लिया, जैसे कि मिलान चिन्ह। मिलान चिन्ह से तो हम परिचित हैं ना, जिसे हम अंग्रेजी में टेलीमार्क्स भी करते हैं। तो जब बढ़ी हुई संख्याओं को, बढ़ी हुई मात्रा को उसने उन्हीं संकेतों से काम में लेना चाहा तो खूब सारे मिलान चिन्ह बनाने पड़े उसे। और जब इन मिलान चिन्हों को उसने गणना करना चाहा तो निश्चित तौर पर चकरा गया होगा। ऐसे में आवश्यकता हुई कुछ नए प्रतीकों की, और जब जब आवश्यकता होती है तो आविष्कार होते ही हैं। ऐसे में आविष्कार हुआ हमारे अंकों का। अंक जो कि ज़ीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ है। इन अंकों से तो हम भलीभांति परिचित हैं ना। इन अंकों पर हमारी पूरी अंकगणित टिकी हुई है और अंकों से मिलकर संख्याएं बनती हैं, और हम इन्हीं संख्याओं के बारे में ही तो आज चर्चा करने वाले हैं। तो आइए, संख्याएं, संख्याओं की आवश्यकता जैसे कि हम चर्चा कर चुके हैं, संख्याओं की आवश्यकता वस्तुओं की गणना करने के लिए पूर्व में महसूस हुई, और जब संख्याओं से मनुष्य भलीभांति परिचित हो गया तो उसने अनेक लाभ महसूस किए, जैसे कि उनमें से कुछ ये हैं: तुलना करने में, छोटे बड़े की पहचान करने में और व्यवस्थित करने में। जब इन संकेतों से यानी कि संख्याओं से मनुष्य भली भांति परिचित हो गया, उनसे गणना करने में सहज हो गया, तो उसे महसूस हुआ कि और नए संकेतों की खोज निश्चित तौर पर करनी चाहिए, और उसने करी भी। तो दूरगामी परिणाम के रूप में नए संकेतों की खोज हुई। और अब हम लौटते हैं अपने टॉपिक, पाठ्यपुस्तक के टॉपिक पहले पर, जो कि है संख्याओं की तुलना। तो संख्याओं की तुलना करने के लिए स्थानीय मान के ज्ञान की आवश्यकता होती है। स्थानीय मान के ज्ञान से तो हम परिचित हैं ना, पूर्व कक्षा में पढ़ा हुआ है। आप याद करें, इकाई, दहाई, सैकड़ा, कुछ याद आ रहा है? अगर याद आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, आप कंसंट्रेशन से समझ पाएंगे। लेकिन अगर आप भूल रहे हैं या भूल चुके हैं तो कोई बात नहीं, हम इसका दोहरान कर लेते हैं, लेकिन अब कंसंट्रेशन टूटनी नहीं चाहिए। पूरा कंसंट्रेट होके सुने, क्योंकि ये पूरा टॉपिक जो है संख्याओं की तुलना में स्थानीय मान बहुत मदद करेगा। तो आइए समझते हैं इन स्थानीय मानों को। तो जैसा कि आप इस सारणी में देख पा रहे हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार और लाख लिखा हुआ है। ये प्रत्येक स्थानीय मान अपने पूर्व के स्थानीय मान से दस गुना अधिक है, अर्थात प्रत्येक बायां मान अपने पूर्व के दाएं मान से दस गुना ज़्यादा है। वापस समझें, अर्थात दहाई इकाई से दस गुना ज़्यादा है, सैकड़ा दहाई से दस गुना ज़्यादा है, इसी प्रकार से हज़ार सैकड़े से दस गुना ज़्यादा है और दस हज़ार हज़ार से दस गुना ज़्यादा है। अगर हम मोटे तौर पे बात करें तो जैसे जैसे हम बाईं तरफ बढ़ते चले जाते हैं, वापस समझें, जैसे जैसे हम बाईं तरफ बढ़ते चले जाते हैं, क्यों? क्योंकि हम जब भी संख्याओं में अंक लिखते हैं तो शुरुआत हमेशा इकाई से करते हैं। इकाई, दहाई, सैकड़ा ऐसे ही रखते हैं ना संख्याओं को। तो जब हम बाईं तरफ बढ़ते चले जाते हैं तो उसके स्थानीय मान में बढ़ोतरी होती चली जाती है और ऐसे में वो संख्या बड़े स्थानीय मान के कारण बड़ा रूप धारण कर लेती है। इस चीज़ को और अच्छे से समझने के लिए हम उदाहरण काम में लेते हैं। तो पहला उदाहरण आप ध्यान से समझें, आपको मेरी कही बात पूरे अच्छे से समझ में आने वाली है। पहली संख्या है बानवे, तीन सौ बानवे, चार हज़ार चार सौ छप्पन, नवासी हज़ार सात सौ बयालीस में सबसे बड़ी संख्या आपको छांटनी है। तो इसके लिए क्या आप आसानी से बता पाएंगे कि इन चारों संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? सोचिए सोचिए। चलिए मैं आपको हल्का सा हिंट देती हूँ और इस हिंट को जैसे ही आप पकड़ पाएंगे आप उत्तर के शायद बिल्कुल नज़दीक होंगे और हो सकता है उत्तर आपको पता भी चल जाए। देखिए, इस संख्या बानवे में कुल कितने अंक हैं? दो। तीन सौ बानवे में कुल कितने अंक हैं? तीन। चार हज़ार चार सौ छप्पन में कुल कितने अंक हैं? चार। और नवासी हज़ार सात सौ बयालीस में अंकों की संख्या कितनी है? पाँच। तो कुछ समझ में आया कौन सी संख्या बड़ी हो सकती है इनमें से? बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, नवासी हज़ार सात सौ बयालीस पाँच अंकों की संख्या होने के कारण इन सभी संख्याओं की तुलना में सबसे बड़ी है। लेकिन साथ ही साथ दो अंकों की संख्या होने के कारण बानवे इन सभी संख्याओं में सबसे छोटी है। तो यहाँ तो हमें स्पष्ट हो रहा है कि ज़्यादा अंक बड़ी संख्या, कम अंक छोटी संख्या, समझ में आ रहा है ना? बिल्कुल सही समझ पा रहे हैं। लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप इस बात के साथ साथ इसको स्थानीय मान से भी लिंक करें, क्योंकि स्थानीय मान हमें बहुत आगे तक मदद करने वाला है। यहाँ पर तो आपको स्थानीय मान की मदद होगी ही होगी, लेकिन आगे और होगी। तो देखते हैं स्थानीय मान हमारी मदद कैसे करेगा आगे भी और अभी भी। बच्चों देखो, नवासी हज़ार सात सौ बयालीस में हम बात करें स्थानीय मान की, तो ये संख्या इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार और दस हज़ार तक जा रही है। अर्थात हमारा सबसे बायां अंक जो कि आठ है, दस हज़ारवें स्थान तक पहुंच रहा है। अर्थात आठ दस हज़ारवें स्थानीय मान के कारण अस्सी हज़ार की अपनी पहचान रखता है। और अस्सी हज़ार के ठीक पास में चूँकि नौ हज़ार है तो ये नवासी हज़ार इसका उच्चारण भी हम करते हैं। तो जब ये अपने आप में स्थानीय मान दस हज़ार लेकर चल रहा है तो ये अपने आप में बाकी जिनमें दस हज़ारवें स्थान तक हम नहीं पहुँचे, देखें इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, इकाई, दहाई, सैकड़ा, इकाई, दहाई, केवल हम जैसे इस संख्या की बात करें तो केवल इकाई दहाई यहीं तक सिमट कर रह गए, जबकि केवल इसी संख्या में हम दस हज़ारवें स्थान तक पहुँचे हैं। तो अपने आप बड़ा स्थानीय मान अपने आप में इसको बड़ी संख्या बना रहा है। आ रहा है ना समझ में? तो अब इसी चीज़ को हम बेसिक बनाते हुए चलेंगे, ताकि जब कभी संख्याएं हमें परेशान करें छोटे बड़े की तुलना करने में, तो हम स्थानीय मान की मदद आराम से ले सकें। तो आइए अब हम एक और सवाल लेते हैं और शायद ये सवाल आपको हल्का सा चकरा देगा। देखिए उदाहरण नंबर दो, 1902, 1920, 9201, 9021, 9210 में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? बताइए इन चारों संख्याओं में, पांचों संख्याओं में सॉरी, सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? याद कीजिए पिछले सवाल में तो हमने अंकों की गणना करके पहचान लिया था कि पांच अंक सबसे बड़ी संख्या, दो अंक सबसे छोटी संख्या। अब बताएं यहाँ पर अंक सब संख्याओं में गिनते हैं कितने कितने हैं। अंकों की संख्या चार, अंकों की संख्या चार, अंकों की संख्या चार, अंकों की संख्या चार और इसमें भी अंकों की संख्या चार। अब बताएं कौन सी संख्या सबसे बड़ी है? कहा था ना मैंने, चकरा जाएंगे आप। और अब आपको समझ में आएगा कि मैंने स्थानीय मान के ज्ञान को समझने के लिए क्यों जोर दिया था। बिल्कुल सही, स्थानीय मान हमारी अब मदद करने वाला है। तो अब हम स्थानीय मान की मदद से पहचानेंगे कि इन पांचों संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। तो आइए शुरू करते हैं।
देखिए, मैंने इन सभी संख्याओं को पांचों को क्रम से लिख दिया है और इन संख्याओं में जैसे कि हमने पूर्व में चर्चा करी थी कि स्थानीय मान मदद करने वाला है, तो स्थानीय मान में चूंकि ये चार अंक हैं, चार अंक थे ना, तो चार अंक आप याद करें, सबसे पहले इकाई, दहाई, सैकड़ा और हजार। हजार की बात हो रही थी ना, तो हजार में हम समझ गए जब चार अंक होंगे तो हम स्थानीय मान हजार तक जाएंगे। और चूंकि हम बात कर चुके थे जितनी ज़्यादा संख्या बाईं तरफ जाती है वो संख्या बड़ी होती जाती है, तो हम बाएं से ही अब पहचान करना शुरू करेंगे। वापस समझें मैं क्या कह रही हूँ, जब समान अंक होंगे और उनमें हमें बड़े छोटा पहचानना होगा तो हम, हम हमेशा बाईं तरफ से दाईं तरफ एक एक कदम पीछे चलते जाएंगे। या तो हमें पहला कदम ही बता देगा कि उनमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है और छोटी कौन सी है। कैसे बताएगा? बिल्कुल, जब सबसे बाईं तरफ जो संख्या होगी, संख्या में जो सबसे कोने का बायां अंक होगा, सबसे बाएं में, सबसे कोने में, है ना, वो अगर बड़ा अंक हुआ तो बड़ी संख्या, और अगर वो अंक छोटा हुआ तो छोटी संख्या। वापस सुने, बड़ा अंक बड़ी संख्या, छोटा अंक छोटी संख्या। तो हम देखते हैं इनके सबसे कोने में बाएं की तरफ, अर्थात इस सवाल में बाएं तरफ कौन है? हजार। तो हजारवें स्थान पर कौन सा अंक है? ध्यान दें, मैंने यहाँ लिख दिया हजारवां। हजारवें स्थान में 1902 में पहला अंक है 9, 1902 में हजारवें स्थान पर अंक है 1, 9201 में 9, इसमें भी 9, और इस संख्या 9210 में भी हजारवें स्थान पर अंक है 9। तो अब आप बताएं, कुछ समझ में आ रहा है कौन सी संख्या इन पांचों में सबसे बड़ी है? समझ में आ भी रहा है और नहीं भी आ रहा है, ऐसा ही कुछ हो रहा है ना? कोई बात नहीं, हम धीरे धीरे चलेंगे और समस्याओं को हल्का हल्का सा छांटते हुए उनमें से जो काम का होगा रख लेंगे और हल करते जाएंगे और समस्या से निजात पा लेंगे। देखें, जैसे कि हम देख पा रहे हैं, इन दोनों संख्याओं में हजारवें स्थान पर एक अंक है जो कि इन तीनों संख्याओं की हजारवें अंक से छोटा है। इनमें तो नौ नौ है ना, और उनमें एक है। नौ नौ तो अपने आप में बड़ी संख्या हो गई ना, बड़ी संख्या बना रही है, जबकि वो तो एक एक है। तो निश्चित तौर पे ये दोनों संख्याएं छोटी हैं और हम ढूंढ रहे हैं बड़ी संख्या। तो ये दोनों संख्याएं अब इस रेस से बाहर हो गई हैं, जिसमें हम ढूंढ रहे हैं बड़ी संख्या कौन सी है। तो अब हम जब बात करेंगे तो हम इन तीनों संख्याओं की बात करेंगे, उन दोनों संख्याओं की चर्चा नहीं करने वाले क्योंकि वो संख्याएं छोटी हो चुकी हैं। तो अब हम बात करते हैं केवल इन तीनों संख्याओं की। जैसे कि हमने पूर्व में चर्चा करी थी कि हर बार स्थानीय मान हमारी मदद करने वाला है, तो चूँकि हम हज़ारवां स्थान देख चुके हैं तो अब हम पीछे चलेंगे, पीछे चलेंगे, बिल्कुल पीछे चलेंगे। ध्यान दें, जब कक्षा में दो बच्चों के नाम एक जैसे होते हैं, जैसे कि एक कक्षा में आपके दो बच्चे हैं, एक का नाम राहुल और दूसरे का भी राहुल, और आपको उन दोनों में से किसी एक को बुलाना है। कैसे बुलाएंगे कि जो राहुल को आप बुलाना चाह रहे हो वही आए और दूसरा ना आए, या जिसको आप नहीं बुलाना चाह रहे वो। ऐसा ना हो कि आप बुलाएं और दोनों आ जाएं, या ऐसा ना हो कि आप बुलाएं और दोनों ही उठकर नहीं आए, वो सोचे वो जाएगा, वो सोचे वो जाएगा। तो ऐसे में आप राहुल को कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, कैसे उनकी तुलना करते हैं, कैसे पहचानते हैं, कैसे उनमें विभेद करते हैं कि आप वाला राहुल बुलाने पर आ जाए? बिल्कुल सही, हम उसको उसके सरनेम से बुलाते हैं, अर्थात राहुल के बाद में जो लिखा जाता है, राहुल शर्मा, राहुल चौधरी। जैसे मान लीजिए आपको राहुल शर्मा को बुलाना है तो आप बोलेंगे राहुल शर्मा आप इधर आइए, तो निश्चित तौर पर राहुल शर्मा ही आएगा। तो ऐसे ही हमारे साथ हुआ कि यहाँ पर पे इन तीनों संख्याओं में पहले स्थान पर नौ है, है ना नौ। तो अब हम इसके थोड़ा आगे चलेंगे, आगे चलेंगे या पीछे चलेंगे? अरे कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आगे चले का मतलब है हम इसके बाएं हाथ की तरफ ना चल के दाएं हाथ की तरफ चलेंगे, अर्थात पीछे चलेंगे, क्योंकि हजारवें स्थान। अच्छा चलो आगे भी चले तो आगे कुछ चलने को है क्या? कुछ भी नहीं है ना, यहाँ पे तो कोई भी संख्या नहीं है, तो हमें निश्चित तौर पे पीछे ही चलना होगा। तो पीछे जब हम गए तो पीछे में क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे सौवें स्थान पर पे दो और इसमें ज़ीरो, इसमें दो। कुछ समझ में आ रहा है कि अब इन तीनों संख्याओं में से कौन सी संख्या बड़ी है? सोचो सोचो। अच्छा चलो ये तो पता चल रहा होगा कि कोई संख्या तो इन तीनों में से छोटी है। कौन सी संख्या छोटी हो सकती है? सही, बिल्कुल सही, ये जो संख्या है ज़ीरो जिसमें सौवें स्थान पर है, ये संख्या निश्चित तौर पे इन दोनों संख्याओं से छोटी है, क्योंकि इसमें सौवें स्थान पर ज़ीरो है, जबकि उन दोनों में दो है जो ज़ीरो की तुलना में बड़ा है। तो निश्चित तौर पे ये संख्याएं दोनों इस संख्या की तुलना में बड़ी हैं। तो अब हमारा स्थान फिर पीछे खिसकेगा, अर्थात अब हमने हज़ारवें स्थान की बात कर ली, सौवें स्थान की बात कर ली, अब हम बात करने वाले हैं दहाई के स्थान के। बिल्कुल सही, लेकिन अब हम बात जब दहाई के अंक, दहाई के स्थानीय मान की करेंगे तो केवल इन दोनों संख्याओं की बात करने वाले हैं जिसमें पहले दोनों स्थानों पर बानवे बानवे है, समान है ना। तो ठीक है, अब हम इनके बारे में, दहाई के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो दहाई में आप देख पा रहे हैं कि हमारी बची हुई दो संख्याओं में पहले दो स्थान अर्थात हज़ार और सौवां समान होने के कारण हमें और पीछे जाना पड़ा और और पीछे में हमें मिला दहाई। तो दहाई पर पे हम अपना ध्यान केंद्रित करते हैं और देखते हैं क्या हमारी मदद हो पाएगी या हमें और पीछे इकाई तक जाना पड़ेगा। आइए देखते हैं। तो यहाँ पर पे दहाई में तीसरे स्थान पर, जो हम तीसरा स्थान कहाँ से ले रहे हैं, आगे से पीछे की तरफ, और अगर इधर से बात करें तो दूसरे स्थान पर। समझ में आ रहा है ना कि कैसे क्या बात करना चाह रही हूँ मैं। अगर हम इकाई दहाई की बात करें तो दूसरे स्थान पर, और अगर हम बाईं तरफ से बात करें, क्योंकि हम आ तो पीछे रहे हैं ना, हमने हज़ार की बात की, फिर सौवें की बात की, अब हम दहाई की बात कर रहे हैं, तो आप इनमें कंफ्यूज मत होइएगा, बात को स्पष्टता समझ लीजिए। तो हम जब बात करें दहाई की तो इसमें दहाई के स्थान पर है ज़ीरो और इसमें दहाई के स्थान पर है एक। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। बिल्कुल सही, आप बिल्कुल सही पकड़ पा रहे हैं कि हमारी सबसे बड़ी संख्या इन पांचों में 9210 है। अतः पांचों संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या 9210 अपने दहाई के स्थान पर एक होने के कारण इस संख्या 9201 से बड़ी हो गई। उम्मीद है आप लोगों को ये टॉपिक जिसमें हमने संख्याओं की तुलना को समझा था अच्छे से समझ में आ गया होगा।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा सात में हमारा पर्यावरण विषय में प्राकृतिक और मानवीय पर्यावरण।
आज अध्ययन कर रहे हैं कक्षा सात की पाठ्य पुस्तक सामाजिक विज्ञान हमारा पर्यावरण से अध्याय एक एक के अंतर्गत भाग दो में चर्चा करेंगे प्राकृतिक और मानवीय पर्यावरण के। वीडियो एक आपने देखा, उसके अंतर्गत हम चर्चा कर चुके थे पर्यावरण के परिचय और उसके घटकों को हमने जाना था। तो प्यारे बच्चों, कॉपी पेंसिल लेके तैयार हो जाइए, अब शुरुआत कर रहे हैं और कुछ रहस्यमय चीज़ों के बारे में जानेंगे। शुरू करते हैं। तो प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हैं कि पृथ्वी ही एकमात्र ऐसा ग्रह है जहां पर जीवन संभव है। तो जीवन की संभाव्यता के लिए हमने क्या-क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में पढ़ा था ना, कुछ मूल आधार हैं, क्या-क्या हैं? भूमि है, जल है, वायु है, जीव जंतु हैं, वनस्पति है, आदर्श जलवायु है। तो ये सारी चीज़ें हम जब पढ़ चुके हैं, अब इस चित्र में गौर कीजिएगा, आपको वो सभी चीज़ें दिखाई दे रही हैं जिनकी अभी अभी मूल आधारों की हमने बात की थी। देखिए ये क्या है, स्थल स्थलमंडल। स्थलमंडल क्या है? भूमि तो कहा था इसको, तो भूमि उसी का से क्या बना है, स्थलमंडल बना है। फिर हमने बात की हवा की, हवा कहाँ मौजूद है? वायुमंडल में। और फिर क्या पढ़ा, पानी, जल। जल में जीवन संभव है क्या? नहीं है, तो वो कहाँ है? जलमंडल में है। अब आप ये देखिए, ये बड़ी रोचक चीज है, ये जो घेरा देख रहे हैं, ये घेरा बड़ा कमाल का है। ये घेरा क्या है? ये है जैवमंडल। जैवमंडल यानी कि जैव मतलब जीवन, यही जीवन की वो आदर्श दशाएं मौजूद हैं। देखिए क्या क्या है, स्थलमंडल, जीव जंतु वनस्पति है, वायुमंडल है और जलमंडल है, और ये सब मानव निर्मित वातावरण यहाँ मौजूद है। अब इन्हीं चीज़ों को विस्तार से नोट करना, गौर से देखना, एक एक चीज़ की परिभाषा देंगे और उसके उदाहरणों से इसकी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। देखिए, प्राकृतिक पर्यावरण। अब जो बात पीछे की थी उस चित्र को वापस देखिए। हमने क्या देखा? स्थलमंडल, वायुमंडल और जलमंडल तीनों मिलकर एक जगह मौजूद हो गए। तो अब इस चित्र में देखिए, यहां क्या है? स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल, और तीनों कहाँ एक बीच वाले हिस्से में मिल रहे हैं, तो जिसको हम क्या कह रहे हैं? जैवमंडल। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम स्थलमंडल की परिभाषा देख लेते हैं। स्थलमंडल क्या है? अरे भाई, भूमि तो है जिस पे हम रहते हैं, मकान बनाते हैं, पृथ्वी के ऊपर ही तो रह रहे हैं। तो पृथ्वी के ऊपर जो रहते हैं, ये ठोस ऊपरी भाग, जिसे क्या कहते हैं? परपट्टी कहते हैं। ये कठोर भाग ही तो क्या है? स्थलमंडल है। ये देखिए, नोट कर लीजिए, पृथ्वी की ठोस परपट्टी या कठोर ऊपरी परत। अब इसके उदाहरणों में क्या लिखना है? क्या है? जब आप ग्लोब देखते हैं, ग्लोब देखा है ना, पृथ्वी का नमूना ही तो ग्लोब कहलाता है, या मानचित्र देखते हैं विश्व का, तो उसमें क्या है? भूरे रंग से क्या प्रदर्शित किए जाते हैं? महाद्वीप। तो ये जो महाद्वीप हैं, महाद्वीपों में कई देश होते हैं और महाद्वीपों के अंतर्गत ही कई भौतिक लक्षण देखने को मिलते हैं। क्या क्या? जैसे पर्वत है, पठार है, मैदान है, यही तो है। पर्वत, पठार, मैदान, घाटी, ये सारी चीज़ें तो है जो इसके अंतर्गत हम देखते हैं, जिनके बारे में और विस्तार से आगे चर्चा करने वाले हैं। वीडियो को गौर से देखिएगा। इसके बाद चलते हैं आगे, एक स्थलाकृतिक लक्षण और इसमें पढ़ते हैं। विभिन्न भौतिक स्थलाकृतिक के बारे में एक अलग से पाठ हो रहा है, भाग तीन में देखेंगे उसको। आगे देखिए क्या पढ़ा था, जलमंडल। अब जलमंडल मतलब पानी, यानी कि इसकी परिभाषा आसान सी है, जल से आवृत क्षेत्र, मतलब सारी जगह जल। तो पृथ्वी पर अगर एक सवाल आपसे पूछ लिया जाए पृथ्वी पर सर्वाधिक क्या है, तो आपका उत्तर क्या होगा? जलमंडल। कितना है नोट कर लो, इकहत्तर प्रतिशत। तो स्थलमंडल कितना रह गया लिख लो, उनतीस प्रतिशत। कितना? उनतीस परसेंट, उनतीस प्रतिशत। तो प्यारे बच्चों, जलमंडल की क्या परिभाषा लिखोगे? जलमंडल की परिभाषा क्या है? जल से आवृत क्षेत्र। अब इसके उदाहरणों में क्या लिखना है, क्या है? सबसे पहले महासागर, पांच महासागरों के नाम पता है आप लोगों को। महासागर, महासागर के बाद उससे छोटे सागर या समुद्र कह सकते हो। फिर नदियां हैं, झीलें हैं, तो ये सब क्या हैं? प्रकृति के जो जलराशियां हैं, जो किसके अंतर्गत आती हैं? जलमंडल के अंतर्गत आती हैं। इसके बाद हमने पढ़ा था मूल आवश्यकताओं में हवा। तो हवा कहाँ मौजूद है? देखो आकाश की तरफ, हवा है उसमें। तो हवा से ही तो क्या बना हुआ है? वायु। हवा और वायु एक ही तो है। तो वायु का आवरण क्या कहलाता है? वायुमंडल कहलाता है। तो ये देखिए पृथ्वी पर क्या है? एक वायु का आवरण है। तो प्यारे बच्चों, पृथ्वी पर वायु का आवरण, चलिए एक चित्र से देखते हैं। ये पृथ्वी और इसके पृथ्वी के चारों तरफ क्या बना हुआ है? एक वायु का आवरण बना हुआ है। इसमें विभिन्न प्रकार की गैसें हैं, जलवाष्प है, धूल के कण है, ये सब इस वायु के आवरण में मौजूद रहते हैं। तो प्यारे बच्चों, एक चीज गौर फरमाइएगा, ये वायु का आवरण जैसे गुब्बारे में हवा भरते हैं और हवा भरने के बाद अगर उसके मुंह को खोल दिया जाए तो फुस हवा निकल जाती है। अब आप एक बताइएगा, प्रश्न है क्या कि ये हवा जो इसके चारों तरफ वायु का आवरण बना हुआ है, ये बाहर क्यों नहीं निकल जाता? क्या उत्तर दोगे? इसका उत्तर है पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल। ये देखिए, यही तो लिखा है, वायु का आवरण जो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण है। बहुत जरूरी है कि ये गुरुत्वाकर्षण किसने दिया था? न्यूटन ने दिया था। विज्ञान वाली मैडम पढ़ाएंगी, गौर से देखना। तो बल का कौन सा बल बताया? गुरुत्वाकर्षण बल। इसी बल के कारण ही तो ये वायु का आवरण स्थल मंडल के चारों तरफ घिराव है इसका। अब प्यारे बच्चों, ये कितनी ऊंचाई तक है? इसकी ऊंचाई कितनी है? दस हजार किलोमीटर तक। ऊपर देखिए वायुमंडल, आकाश नीला नीला आकाश अलग अलग होता है। कभी सुबह के समय देखें मॉर्निंग में तो कैसा होता है? लालिमा लिए होता है। शाम के समय कैसा होता है? नारंगी रंग का होता है, सूर्यास्त होता है ना जब, तो आकाश का नीलापन, लालिमा, पीलापन, ये जो विभिन्न रंग है ये कहीं ना कहीं इस वायुमंडल के अंदर इनके रहस्य छुपे हुए हैं, जिनको बारी बारी से एक एक करके एक एक पार्ट में इन रहस्यों को खोलते जाएंगे। वीडियो को निरंतर देखते रहना। आगे देखिए, तो वायुमंडल में अध्ययन क्या क्या करने वाले हैं प्यारे बच्चों। इसमें अध्ययन करेंगे वायु की संरचना के बारे में और वायु के संगठन के बारे में। तो वायु के संगठन के अंतर्गत हम क्या पढ़ेंगे? विभिन्न गैसें पढ़ेंगे, जलवाष्प पढ़ेंगे और धूल के कणों के बारे में जानेंगे। आगे देखते हैं विभिन्न परतें, परतों का अध्ययन करेंगे इसकी संरचना के अंदर। परतें कौन कौन सी हैं? अलग अलग परतें हैं ना, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल। अब प्यारे बच्चों एक चीज याद रखना, ये वायुमंडल कहाँ तक है? दस हजार किलोमीटर। तो वायुमंडल के ऊपर क्या आ जाएगा? ऊपर आ जाएगा आपका स्पेस, जिसको आप क्या कहते हैं? अंतरिक्ष कहते हैं। और अंतरिक्ष से और ऊपर क्या आएगा? ब्रह्मांड, यूनिवर्स कहते हैं। तो इसी तरीके से और भी बातों के बारे में हम जानकारी देते रहेंगे। अब बच गया प्यारे बच्चों जैवमंडल, चलो इसको भी समझ लेते हैं। अब देखिए जैवमंडल क्या है, बड़ा आसान है, देखिएगा।
जलमंडल, स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल। जब ये तीनों चीजें क्या हैं, एक संकीर्ण भाग में मिलती हैं, संकीर्ण पेटी में मिलती हैं, तो वो संकीर्ण भाग जहां जीवन की दशाएं मौजूद होती हैं, वहीं पर जीव, पादप, वनस्पति सब चीजें मानव के लिए एक उपयुक्त वातावरण निर्माण करते हैं। वो सही, वही क्या कहलाता है, जैवमंडल कहलाता है, जिसको बायोस्फीयर कहा जाता है। देखिए परिभाषा क्या है, जलमंडल, स्थलमंडल और वायुमंडल मिलकर जीवन के लिए उपयुक्त दशाएं जहां पादप, जीव जंतु, पादप मतलब पेड़ पौधे, जीव जंतु, जानवर वगैरह, ये मिलकर क्या करते हैं, सजीव संसार का निर्माण करते हैं। और यहाँ मानव भी तो है, उसको मत भूलना, हम इंसान भी तो हैं। और यही क्या है प्यारे बच्चों, जीवन संभव हो सका है। अब प्यारे बच्चों आपने जान लिया जैवमंडल क्या है। अब जैवमंडल में क्या-क्या पढ़ा आपने, गौर कीजिएगा। यहाँ पादप हैं, जीव जंतु हैं, और जहाँ जीवन यानी कि यहाँ पर मानव भी है, यानी कि ये सब क्या हो गए, इनको हम एक नाम दे देते हैं, इनको कहते हैं जैविक। जीवन से संबंधित है, जैविक कह देते हैं, यानी कि ये जैविक घटक हैं। इसके बाद ये ऊपर की चीजें क्या हैं, जैसे वायु, जल, स्थल, ये हैं अजैविक। महाद्वीप, पर्वत, पठार, ये अजैविक हैं। जल, ये अजैविक हैं। तो इन दोनों से मिलकर क्या बनता है, देखिए ये है प्राकृतिक पर्यावरण के घटक बनते हैं। तो जैविक क्या पढ़ा, सजीव प्राणियों का संसार, जैसे जीव, पादप और जंतु कहाँ पढ़े, जैवमंडल में पढ़े। और अजैविक क्या, निर्जीव पदार्थों का संसार क्या है, स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल, यही तो मिलकर निर्जीव है। पर क्या ये अलग-अलग हैं क्या? अलग-अलग नहीं है प्यारे बच्चों, एक दूसरे से अंतर संबंधित होते हैं। संबंध होना जरूरी है। तो ये अंतर संबंधित होकर क्या करते हैं, एक दूसरे से अंतःक्रिया करते हैं, अंतःक्रिया आपस में करते हैं। और अब आप ये देखिए निर्जीव में क्या-क्या पढ़े हैं, स्थल, वायु, जल और मानव निर्मित भूदृश्य, इमारतें, फ्लैट, पार्क, स्कूल आपका है, आपका मकान हो गया, चार दीवारी हो गई, टेलीफोन हो गया, गाड़ियां हो गई, कल कारखाने हो गए, औद्योगिक धंधे हो गए, सूचना क्रांति से संबंधित चीज़ें हो गई, सब मानव ने बनाई है। बहुत सारी चीज़ें निर्जीव में। इसकी तालिका बना लेना आप, ठीक है, वो भी आपके आओ मिलकर सीखे में दी गई है, उसको जरूर करना। तो प्यारे बच्चों अब गौर कीजिएगा, यहाँ जैविक और अजैविक दोनों एक दूसरे से क्या होते हैं, मिल जाते हैं और अंतःक्रिया करते हैं और एक दूसरे पर क्या है, निर्भर भी होते हैं। तो जब ये निर्भर रहते हैं तो इससे एक नया तंत्र बन जाता है। वो तंत्र क्या कहलाता है, देखिए वो तंत्र कहलाता है पारितंत्र कहलाता है। पारितंत्र या पारिस्थितिकी तंत्र भी कह सकते हैं, इंग्लिश में इसको इकोसिस्टम कहते हैं प्यारे बच्चों। तो क्या है पारितंत्र? ऐसा तंत्र जिसमें जैविक अजैविक दोनों एक दूसरे से क्या कर रहे हैं? अंतःक्रिया कर रहे हैं, एक दूसरे का अंतः अनुसरण करते हैं, अंतः आकर्षण है, एक दूसरे के बीच में आकर्षण होता है, आत्मनिर्भर हैं एक दूसरे पर अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एक दूसरे से। जैसे मनुष्य क्या है, क्या निर्जीव चीज़ों के बिना रह सकता है? भाई निर्जीव चीज़ों से ही तो वो जैविक बनाता है। देखिए जैसे भूमि है, स्थलमंडल है, भूमि, किसान भाई ने उस पर बीज डाले, बीज डाल के क्या हुआ, कुछ समय पानी दिया, बीज डाले, पानी दिया, भूमि, बीज और बीज क्या है, ये तो इंसान फसल से पैदा हुए, जैविक में आ गए। पर आप ये देखिए जो भूमि है, पानी है, ये तो अजैविक है। जब तीनों का मिश्रण हुआ, सूर्य का ताप मिला, उपयुक्त जलवायु मिली, फसल तैयार हुई, पौधा बड़ा हुआ, फसल जब तैयार हुई तो उसमें क्या मिला, अनाज मिला। अनाज किसने खाया? इंसान ने खाया। पशु ने क्या खाया? चारा खाया। अब ये देखिए पशु क्या देता है? दूध देता है। दूध किसने पिया? इंसान ने पिया। मांस इंसान। अब आप ये देखिए किस तरीके से हम एक तंत्र में बंध गए हैं, सब चीज़ें कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, आश्रित हैं। तो ये चीज़ें हम किसके अंतर्गत अध्ययन करते हैं? पारितंत्र में अध्ययन करते हैं। तो प्यारे बच्चों इसमें एक महत्वपूर्ण कड़ी है खाद्य श्रृंखला, वो भी इसी के, क्योंकि ये क्या करते हैं, ऊर्जा प्राप्त करते हैं। मैंने फसल तैयार की, फसल से क्या हुआ, गेहूं हुआ, चावल हुआ, मैंने उसको किया गया भोजन के रूप में लिया तो मेरे में ऊर्जा आई।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग यूनिसेफ, Starlight aid India फाउंडेशन एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
पशु ने चारा खाया, पशु को ऊर्जा मिली, पशु से दूध मिला, दूध को मैंने पिया तो ऊर्जा मिली। तो आपस में कहीं ना कहीं ये कड़ी रूप में बंधे हुए हैं। एक सुनी है ना कहावत, जीव जीवस्य भोजनम, जीव जीव का भोजन होता है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा?
खरगोश घास खाता है, खरगोश को कौन खाता है?
अपना सुझाव अवश्य दें।
उसका मांसभक्षी जीव खाता है, हैं?
कार्यक्रम से संबंधित आपके मन में यदि कोई सुझाव आता है या किसी भी तरह की कोई शंका है आपको, तो हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं।
हिरन घास खाता है, हिरन को चीता खाता है, चीता क्या है? मानव सबसे ऊपर सर्वभक्षी। तो ये एक दूसरे से कहीं ना कहीं दस प्रतिशत ऊर्जा का क्या होता रहता है, स्थानांतरण होता है, जो विज्ञान में अगली कक्षाओं में बहुत डिटेल में जानोगे आप लोग इसके बारे में।
हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot SHIKSHADARSHAN बीस इक्कीस at the rate Gmail dot com और डाक का एड्रेस है निदेशक राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur तीन एक तीन शून्य शून्य एक।
आगे देखते हैं प्यारे बच्चों, ये एक चित्र आपको दिखा रहे हैं जिसमें जो बातें मैंने इस परिभाषा में कही पारितंत्र में, उन्हीं को समझाया गया है। देखिए क्या है पारितंत्र, क्या है? पेड़ पौधे हैं पारितंत्र में, जीव जंतु हैं, और पर्यावरण क्या है? अजैविक है। उस पर्यावरण से ये क्या है, संबंधित होते हैं और एक दूसरे पर आश्रित रहते हैं। और फिर क्या करते हैं, मानव भी मिलकर क्या करते हैं, ये अंतःक्रिया करते हैं और अंत अंतःक्रिया अनुसरण करते हैं, आकर्षण होता है, एक दूसरे पर निर्भर होते हैं और उससे क्या करते हैं, उस निर्भरता से क्या प्राप्त करते हैं, ऊर्जा का आदान प्रदान करते हैं एक दूसरे से। तो इस तरीके के पारितंत्र बच्चों इस धरती पर बहुत सारे पारितंत्र, पारिस्थितिक तंत्र विकसित हो गए हैं।
अनगिनत पारितंत्र हैं। अब आप सोच रहे होंगे अनगिनत कैसे हो सकते हैं, एक दो तीन कितने हो सकते हैं अनगिनत, क्योंकि बहुत सारी विविधताएं हमें पृथ्वी पर देखने को मिलती हैं। देखिए क्या है पृथ्वी पर, पर्वत है, पठार है, मैदान है, नदी घाटी क्षेत्र है, समुद्र है, गड्ढे हैं। अब आप ये देखिए पर्वतों पर अलग पारिस्थितिक तंत्र मिलेगा, पठारों पर अलग पारिस्थितिक तंत्र मिलेगा, घास के मैदानों में अलग पारिस्थितिक तंत्र मिलेगा, मरुस्थल में अलग पारिस्थितिक तंत्र मिलेगा, समुद्र में अलग पारिस्थितिक तंत्र मिलेगा, एक तालाब में अलग पारिस्थितिक तंत्र मिलेगा। मतलब हर जगह का अलग पारिस्थितिक तंत्र विकसित होता है। अब देखिए एक उदाहरण के आपके सामने पेश हो रहा है, इस उदाहरण को गौर कीजिएगा। दो चित्र आपके सामने दिखाए गए, एक है ताल का पारितंत्र, यह आपकी पुस्तक में भी दिया गया है, और एक है मरुस्थल का पारिस्थितिक तंत्र। अब इन दोनों पारितंत्र को आप तुलना कीजिए, दोनों में आपको अंतर दिखाई दे रहा है। क्या अंतर दिखाई दे रहा है? एक में बहुत सारा पानी दिखाई दे रहा है और एक में मरुस्थल दिखाई दे रहा है। मरुस्थल से तो वाकिफ हो आप लोग, जानते हो, हम राजस्थान के तो निवासी हैं। राजस्थान में क्या है? धोरे है, रेत है, तापमान क्या है? ज़्यादा है, ऊर्जा सूर्य से बहुत मिलती है, प्रकाश ज़्यादा मिलता है और वर्षा कम होती है। तो इसके कारण क्या होती है? वर्षा कम होती है तो वनस्पति भी कम होती है, दोनों में संबंध है। तो क्या है? रेत ही रेत पाई जाती है। तो ये है आपका मरुस्थल। तो मरुस्थल का पारिस्थितिक तंत्र देखिए क्या है? ऊंट, मरुविद वनस्पति, कैक्टस कह सकते हैं, कीट पतंग, आप कीट पतंगे हैं जैसे सर्प है, बिच्छू है, ठीक है, ये एक मरुविद वनस्पति का आप एग्जाम्पल देखिए। अब आप ये देखिए ऊपर वाले ताल का परितंत्र, ताल मतलब तालाब, तालाब का परितंत्र देखिए, उसमें देखिए झील का, ताल का, इनका परितंत्र देखिए। तो झील को आप ये देखेंगे तालाब का, इसमें क्या है, ये देखिए कमल के फूल विकसित हैं। ऐसी वनस्पति विकसित है जो पानी पर बहुत ज़्यादा आश्रित होती है। अब आप वनस्पति के पेड़ पत्तों को देखिए, इनके पेड़ पत्तों जो पत्ते हैं इनको देखिए, ये भी कैसे हैं, बड़े बड़े, जैसे केले का पेड़ है बहुत बड़ा, उसकी पत्तियां बड़ी होती हैं। कैक्टस की पत्तियां ही नहीं होती, कांटे होते हैं। तो इसमें वाष्पोत्सर्जन होता है, जितना पानी लेते हैं उतना पानी उड़ा भी देते हैं। ये यहाँ पर पानी ही नहीं है तो उड़ाएंगे क्या? तो संतुलित रूप से, यानी कि प्रकृति ने वनस्पति को भी एक ऐसा वरदान दिया है कि जैसे पारितंत्र में उसका जन्म होता है, जैसी जगह वैसा ही वो अपने आप को ढाल लेती है। इसी तरीके से जीव जंतु भी होते हैं और मानव भी ऐसे ही करता है। तो प्यारे बच्चों, समझ आ रहा है ना? नोट जरूर करते जाइएगा। अब एक महत्वपूर्ण घटक क्या रह गया इसमें देखते हैं, मानव।
मानव, तो मानव से एक पर्यावरण बना, उसको क्या कह दिया? मानवीय पर्यावरण कह दिया। क्योंकि मानव इस धरती पर आया तो मानव ये बताइए, पहली बार जब धरती पर आया, कहते हैं अफ्रीका में उसका आदि मानव के रूप में मिला, तो उसका जीवन कैसा था? सोचा है आपने कभी कैसा जीवन था? आदिम अवस्था में रहता था, आदि मानव कहते थे। एक स्थान पर बैठा रहता था, आखेट करता था, भागता था, दौड़ता था, जीव जंतुओं पर निर्भर रहता था, शिकार करता था, पेड़ पत्ते छाल वगैरह पहनता था। तो ये सारी चीज़ें थी। धीरे धीरे उसने देखा स्थायी जीवन जीने लगा। तो पाँच हज़ार साल पहले क्या पढ़ेंगे, सभ्यताएं आ गई, सभ्य होके जीने लगा। मिस्र की सभ्यता है, नील नदी की सभ्यता भी कहते हैं, दजला फरात की है, सिंधु घाटी, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा पढ़े हैं ना इतिहास में, ये सब सभ्यताएं। सभ्यता मतलब आज से पाँच हज़ार साल पहले इंसान सभ्य होके जीने लग गया। तो उसकी आवश्यकताएं धीरे धीरे बढ़ने लग गई और उसने क्या है, स्थायी जीवन जीना शुरू कर दिया। अब स्थायी जीवन जीने लग गया तो अब क्या है, मकान बनाने लग गया। मकान बनाया तो उसने क्या किया, फसल उगाना शुरू किया। फसलों के साथ साथ प्यारे बच्चों पशुपालन भी शुरू कर दिया उसने। और फिर धीरे धीरे पहिए का आविष्कार, और फिर धीरे धीरे जब माल पैदा हुआ, फसल तैयार हुई, एक स्थान से दूसरे स्थान लाने में बड़ी दिक्कत होती थी, तो खोजबीन करके पहिया का आविष्कार किया। धीरे धीरे इसी तरीके से आवश्यकता। तो पहले प्यारे बच्चों, तो मानव ने आपने देखा किस तरीके से अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए पर्यावरण में क्या है, रद्दो बदलाव करने लग गया। देखिए गौर कीजिए परिभाषा पर, मानव अपने पर्यावरण के साथ पारस्परिक क्रिया करता है और उसमें अपनी आवश्यकता के अनुसार क्या करता है, परिवर्तन करता है। प्रारंभिक मानव, मैंने चर्चा की थी ना, आदि मानव, ये स्वयं को प्रकृति के अनुरूप बना लिया था। उसका जीवन सरल था एवं आसपास की प्रकृति से उसकी आवश्यकताएं क्या हो जाती थी, पूरी हो जाती थी। पर धीरे धीरे मानव की आवश्यकताएं क्या हैं प्यारे बच्चों, अनंत हैं। संसाधन सीमित हैं, मानव की आवश्यकताएं अनंत, रोज नई डिमांड, रोज कुछ ना कुछ करता रहता है। तो आवश्यकता है तो आवश्यकता के अनुसार क्या करता है, आविष्कार भी करता है। आवश्यकता ही तो आविष्कार की जननी है। अब आगे देखिए, यही तो परिभाषा में बताया है, मानव और पर्यावरण दोनों में क्या है, पारस्परिक क्रिया है, एक दूसरे पर निर्भर है। तो क्या बन गया, मानवीय पर्यावरण बन गया। अब मानव ने अब उसकी कुछ आवश्यकताएं थी तो आवश्यकता के अनुसार उसने क्या किया, इसमें परिवर्तन कर दिया। क्या क्या परिवर्तन किया, क्या क्या पढ़ा था, फसल उगाना, पशुपालन, पहिए का आविष्कार, वस्तु विनिमय। इसको गौर कीजिएगा, इस पे थोड़ी सी डिटेल में बात कर लेते हैं, बाकी तो आप समझ गए हैं। वस्तु विनिमय क्या होती है, एक सवाल आखिर में और पूछा जाएगा। वस्तु का विनिमय, वस्तु मतलब चीजें, उनको क्या करना है, आदान प्रदान करना है। आदान प्रदान, मेरे पास कुछ पैदा हुआ, जैसे गेहूं मैंने पैदा किया और मुझे चावल चाहिए, तो आप गेहूं लेने के लिए आजकल कैसे जाते हैं? गेहूं ले चाहिए तो परचूने की दुकान पे जाएंगे, भाई साहब दो किलो गेहूं दे देना, तो भाई साहब क्या लेंगे उसके बदले? धन लेंगे। परंतु ये जो वस्तु विनिमय सिस्टम है, जिसको बार्टर सिस्टम कहा जाता है, इस प्रणाली में धन का उपयोग नहीं होता था। आज भी कई आदिम जातियां इसका प्रयोग करती हैं। छत्तीसगढ़ के जंगलों में चले जाइए, गोंड प्रजाति के लोग, ऐसा ही आज अनुभव उनके साथ मिल सकता है। या पूर्वांचल में चले जाइए, वहाँ भी ऐसा देखने को मिल सकता है आपको, जहाँ धन का प्रचलन नहीं है। तो आदिम प्रजातियों में आज ऐसा होता है। अंडमान निकोबार में जरावा प्रजाति, वहाँ पर भी ऐसा ही देखने को मिलता है। यानी कि वस्तु के बदले वस्तु दी जाती है। मुझे नारियल चाहिए, मैंने पपीता, पपीते के बदले नारियल ले लिया। मुझे दूध चाहिए, मैंने गाय, गाय है, गाय को मैंने अदला बदली बकरी से कर ली। तो इस तरीके से हम वस्तु के बदले वस्तु का आदान प्रदान करते हैं। बशर्ते क्या काम में नहीं लेते हैं, धन का प्रयोग नहीं करते हैं, पूंजी का प्रयोग नहीं करते हैं, करेंसी का प्रयोग नहीं करते हैं, पैसा काम में नहीं लेते हैं। समझ गए? वस्तु विनिमय प्रणाली। आगे है औद्योगिक क्रांति, परिवहन के साधन और सूचना क्रांति। अब चित्र के माध्यम से भी इन पे गौर कर लीजिए। फसल उगाना सबसे पहले, फसु, फसल के साथ साथ पशुपालन भी शुरू किया गया, क्योंकि प्यारे बच्चों कृषि सिर्फ फसल उगाना ही नहीं है। कृषि के परिभाषा क्या है? फसल के साथ पशुपालन भी करना। ये दोनों ही किसके अंतर्गत आते हैं? ये कृषि के अंतर्गत आते हैं। आगे पढ़ेंगे। पहिए का आविष्कार देखिए, पहले पत्थर के, लकड़ी के, अलग-अलग देखो, आधुनिक गाड़ियों के परिवहन के साधन भी बदल गए। ये वस्तु विनिमय अभी बात की थी आपसे, क्या हो रहा है? वस्तुओं की बोली लगाई जा रही है, वस्तु के बदले वस्तु, पैसा इस्तेमाल में नहीं लिया जाता, धन का उपयोग नहीं किया जाता वस्तु विनिमय पद्धति में। औद्योगिक क्रांति हुई पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में, औद्योगिक क्रांति हुई। भाई प्रकृति ने हमें संसाधन दिए, संसाधन तो सीमित थे, अब इंसान ने उन संसाधनों का, आप ये सोच रहे हैं आपके घर में टेबल है, कुर्सी है, मेज है, ये आए कहाँ से? अरे भाई साइकिल है, कल कारखाने, ये कहीं कल कारखानों से ही तो आ रहे हैं। जैसे साइकिल है, किसकी बनी है भाई? लोहे की बनी है। तो लोहा कहाँ से आया? खनिज है ना। तो इंसान ने क्या किया, उसको परिष्कृत कर दिया, नया रूप दे दिया, उसका मूल्य बढ़ गया, साइकिल बना दी, टेक्नोलॉजी है। तो इस तरीके से औद्योगिक क्रांति से एक देश का विकास होता गया, निरंतर मानव का उसमें महत्वपूर्ण योगदान है। आगे देखिए, ये परिवहन के साधन विकसित हुए, क्योंकि स्पीडली हो गया, हर सिस्टम क्या हो गया, बढ़ने लग गया, तेजी से विस्तार करने लग गया, तीव्र गति आ गई उसमें। और आखिर में सूचना क्रांति, पूरा विश्व वैश्विक ग्लोबलाइज हो गया है, वैश्वीकरण हो गया है सूचना क्रांति के कारण। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करते हैं वीडियो बड़ा पसंद आया होगा। इसी के साथ धन्यवाद।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा छह में गणित विषय में अपनी संख्याओं की जानकारी परिचय। कक्षा सात में हमारा पर्यावरण विषय में प्राकृतिक और मानवीय पर्यावरण। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा छह में गणित विषय में अपनी संख्याओं की जानकारी, चार अंकों की संख्याएं बनाना। कक्षा सात में सामाजिक विज्ञान विषय में हजारों वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल, मानचित्र और इतिहास के स्रोत व कक्षा आठ में विज्ञान विषय में फसल उत्पादन एवं प्रबंध, कृषि पद्धतियां भाग एक। बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Starlight Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है। बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपना सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके मन में यदि कोई सुझाव आता है या किसी भी तरह की कोई शंका है आपको, तो हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot SHIKSHADARSHAN बीस इक्कीस at the rate Gmail dot com और डाक का एड्रेस है निदेशक, राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur तीन एक तीन शून्य शून्य एक।